Akash Gaur presenting truth और डेयर। कहानी की शुरुआत में हमें एक गिजैल नाम की लड़की को दिखाया जाता है, जो कि गाड़ी से गैस स्टेशन पहुंचती है और वहां के एक स्टोर से जाकर स्टोर के ऑनर से कुछ सामान मांगती है। तभी स्टोर का ऑनर उससे पूछता है, Truth या Dare? ये सुनकर गिजैल बहुत ज्यादा डर जाती है और कहती है, मैं ये गेम अब और नहीं खेलना चाहती। लेकिन वो फिर से उसी बात पर जोर देता है, जिससे गिजैल स्टोर में मौजूद एक लड़की को आग लगा देती है। इस दौरान वो उससे सॉरी भी बोलती है, लेकिन आग लगने से वो बुरी तरह से जल जाती है और उसकी मौत हो जाती है। अब सीन शिफ्ट होता है और हम ओलिविया को देखते हैं, जो कि एक यूट्यूबर है और वो यूट्यूब पर वीडियो बनाया करती है। तभी उसके पास उसकी फ्रेंड मार्की आती है और उससे अपने साथ वेकेशन पर चलने को कहती है। ओलिविया पहले तो मना करती है, लेकिन मार्की के जिद करने पर मान जाती है, जिसके बाद वो दोनों अपने बाकी दोस्तों के साथ वेकेशन के लिए मैक्सिको निकल जाते हैं। इस दौरान वो मैक्सिको में काफी ज्यादा एंजॉय कर रहे होते हैं। फिर जब वो लोग एक बार में जाते हैं तो ओलिविया को एक लड़का मिलता है जिसका नाम कार्टर होता है। इस दौरान उन दोनों में दोस्ती हो जाती है। तभी वहाँ ओलिविया के बाकी दोस्त भी आ जाते हैं। वो सभी लोग एक ऐसी जगह पर जाना चाहते हैं जहाँ वे रात भर पार्टी कर सकें, क्योंकि वो बार बंद ही होने वाला था। अब कार्टर उन्हें बताता है, मैं एक ऐसी जगह जानता हूँ जहाँ वो लोग पूरी रात पार्टी कर सकते हैं। हालांकि मार्की उन्हें वापस होटल चलने के लिए कहती है, लेकिन ओलिविया मार्की को साथ चलने के लिए मना लेती है, जिसके बाद कार्टर उन्हें एक सुनसान चर्च में ले जाता है, जिसे देखकर उन्हें काफी हैरानी होती है। पर तभी ओलिविया वहाँ सेल्फी लेने लगती हैं। तभी सभी लोग कंफर्टेबल हो जाते हैं। फिर वो लोग यहाँ पर Truth और Dare गेम खेलने लगते हैं। इस दौरान जब कार्टर का नंबर आता है तो वो बहुत ज्यादा घबराने लगता है और Truth चुनकर कहता है कि उसने ओलिविया को टारगेट की तरह चूज किया है और यहाँ ये गेम खेलने के लिए बुलाया है, क्योंकि वो एक ऐसे आदमी को ढूंढ रहा था जो अपने दोस्तों के साथ हो और यहाँ पर आसानी से आ जाए। कार्टर की ये बात किसी को भी समझ नहीं आती। फिर कार्टर वहाँ से उठकर अचानक जाने लगता है। फिर ओलिविया उसे रोकने की कोशिश करती है, जिसके बाद वो कहता है कि ये गेम असली है, तुम अगर एक बार इस गेम का पार्ट बन जाते हो तो तुम कहीं भी चले जाओ, ये गेम तुम्हारा पीछा नहीं छोड़ेगा और अगर तुमने झूठ बोला या डेयर नहीं किया तब तुम मारे जाओगे और अगर तुमने गेम को छोड़ने की कोशिश भी करी तब भी तुम मारे जाओगे, इसीलिए अब तुम्हें इस गेम के रूल्स को फॉलो करने पड़ेंगे। इसके बाद कार्टर वहां से चला जाता है। हालांकि ओलिविया उसकी बातों को सीरियसली नहीं लेती, लेकिन जब वो पलटकर अपने दोस्तों को देखती है तो उसे वहां नहीं दिखाई देते। तभी अचानक से उसके सारे दोस्त उसके सामने आ जाते हैं, जो कि काफी डरावने दिख रहे थे, लेकिन यह सिर्फ उसका एक वहम होता है। जिसके बाद वो देखती है कि उसके सारे दोस्त वहीं चेयर पर मौजूद हैं और ठीक ठाक हैं। अब क्योंकि इस दौरान ओलिविया काफी ज्यादा डर चुकी थी, वो लोग उसे वहां से ले जाते हैं। फिर वेकेशन से वापस आकर ओलिविया अपने कॉलेज के क्लासरूम में जाकर देखती है तो उसके टेबल पर किसी ने Truth और Dare लिखा था। हालांकि उसे ये बात काफी अजीब लगती है, जिसे वो इग्नोर भी कर देती है। और क्लास खत्म होने के बाद वो अपने घर पहुंचती है, जिसके बाद उसे घर में कुछ पैम्पलेट्स मिलते हैं, जिनमें से एक पर Truth और Dare लिखा होता है। ये देखकर वो काफ़ी ज़्यादा हैरान होती है। फिर जब वो अपने रूम में बैठी होती है, तब उसके पास उसकी फ्रेंड मार्की आती है, जो उसे बताती है कि मेरे डैड के सुसाइड करने के बाद सिर्फ़ तुम ही एक इंसान हो जिस पर मैं विश्वास करती हूँ। इतना विश्वास तो मैं अपने बॉयफ्रेंड पर भी नहीं करती। ये सुनकर ओलिविया को लगता है कि शायद मार्की को लगता है कि मैं उसके बॉयफ्रेंड को पसंद करती हूँ, जिसे क्लियर करते हुए ओलिविया कहती है, तुम्हारा बॉयफ्रेंड मेरे लिए मेरे भाई की तरह है। ये सुनकर मार्की को काफ़ी ज़्यादा खुशी होती है। फिर जब ओलिविया घर से बाहर आती है तो वो देखती है कि उसकी कार पर किसी ने Truth और Dare लिख दिया है। ये देखकर उसको बहुत ज़्यादा गुस्सा आता है। उसे लगता है कि वहाँ पर खड़े लड़के ने ऐसा किया होगा, इसीलिए वो उस पर चिल्लाने लगती है। इसके बाद ओलिविया लाइब्रेरी पहुँचती है, जहाँ पर वो देखती है कि वहाँ मौजूद सारे लोग बहुत ही खतरनाक दिख रहे हैं और वो सभी लोग चारों तरफ़ से ओलिविया को घेर लेते हैं और उसे Truth और Dare चुनने के लिए फोर्स करते हैं, जिससे मजबूरन ओलिविया Truth चूज़ करती है। जिसके बाद वो सभी लोग एक साथ पूछते हैं कि तुम्हारी फ्रेंड तुमसे कौन सा सीक्रेट छुपा रही है। इस पर ओलिविया कहती है, मेरी फ्रेंड मार्की अपने बॉयफ्रेंड लोकस को चीट कर रही है। ये बात वहाँ मौजूद सारे लोगों के साथ मार्की और उसका बॉयफ्रेंड लोकस भी सुन लेता है, जिससे लोकस बहुत ज़्यादा गुस्सा हो जाता है और वहाँ से चला जाता है। इसीलिए मार्की भी उसके पीछे पीछे जाने लगती है। इस दौरान ओलिविया उसको सॉरी बोलती है, लेकिन मार्की कहती है कि अगर तुमने मुझे छूने की कोशिश भी की तो मैं तुम्हारा हाथ तोड़ दूँगी। उसके बाद हम उन्हीं के फ्रेंड्स के ग्रुप में से एक रोनी को देखते हैं, जो कि पूल गेम खेल रहा था, जहाँ वो एक लड़की से बात करने की कोशिश करता है, लेकिन वो लड़की वहाँ से जाने लगती है। तभी वो लड़की अचानक ही बहुत अजीब तरीके से बदल जाती है और रोनी से पूछती है, Truth और Dare? इस पर रोनी डेयर चुनता है। इसके बाद वो उससे डेयर करने के लिए कहती है, लेकिन जब रोनी डेयर करने से मना कर देता है तो उसका चेहरा बदल जाता है। फिर वो बैट टेबल से फिसल कर अपनी जान ले लेता है। ये देखकर वहाँ मौजूद सारे लोग डर जाते हैं। अब अगले सीन में हम देखते हैं ओलिविया अपने बाकी दोस्तों को समझाने की कोशिश कर रही होती है, लेकिन वो लोग इस चीज़ को मजाक में लेते हैं। इसके बाद उनके व्हाट्सएप ग्रुप में रोनी की वीडियो आती है, जिसे देखकर ओलिविया समझ जाती है कि कार्टर ने जो भी कहा था वो सब सच था, इसीलिए ही रोनी मारा गया। वो ये बात वहाँ मौजूद अपने बाकी दोस्तों को भी समझाने की कोशिश करती है, लेकिन मार्की का बॉयफ्रेंड लोकस उसकी बातों पर यकीन नहीं करता और वहाँ से चला जाता है। अब रास्ते में उसे किसी की आवाज़ सुनाई देती है जो उसे बुला रहा था। फिर थोड़ी दूर आगे चलने पर उसे दीवार पर एक वॉल पेंटिंग दिखाई देती है, जिसमें उसे Truth और Dare में से एक चीज़ चुनने के लिए लिखा हुआ था। हालाँकि उसको पहले लगता है कि यह उसके दोस्तों का सिर्फ एक मजाक है, लेकिन उसी समय उसका हाथ जलने लगता है और उस पर भी Truth और Dare का निशान बनने लगता है। इससे वो सब समझ जाता है और Truth चुनता है और ओलिविया को उसी टाइम कॉल करके एक सच बताता है कि मैं हमेशा से तुम्हें पसंद करता था। इसके बाद लोकस वहाँ अपने दोस्तों के पास पहुँचता है और उन्हें सारी चीज़ें बताता है, फिर ओलिविया उन्हें चर्च की सेल्फी दिखाती है और बताती है कि ये गेम उसी फ़ोटो के अकॉर्डिंग सीरियल वाइज चल रहा है, लेकिन मार्की अभी भी इस चीज़ पर विश्वास नहीं करती है। तभी उसके फ़ोन में एक मैसेज आता है जिसमें उसे Truth और Dare चुनने को कहा गया था। ओलिविया उसे अप्लाई करने के लिए कहती है तो मार्की डेयर चूज़ करती है। इसके बाद मैसेज में उसे ओलिविया का हाथ तोड़ने के लिए कहा जाता है। हालाँकि मार्की ऐसा करने से मना करती है, पर ओलिविया उसे ज़बरदस्ती अपना हाथ तोड़वाने के लिए फोर्स करती है। इसके बाद वो लोग ओलिविया को हॉस्पिटल ले जाते हैं। हॉस्पिटल में जब उन्हीं के दोस्तों में से एक ब्रैट जब स्नैक्स निकाल रहा होता है, तभी उसे महसूस होता है कि उसके पीछे एक बुढ़ा आदमी खड़ा है, जबकि वो पहले ही मर चुका था। वो उसे मुड़कर देखने की कोशिश करता है, लेकिन वहाँ कोई भी दिखाई नहीं देता। तभी उससे कोई Truth और Dare पूछता है। ये सुनकर उसकी फट जाती है और वो कुछ भी समझ नहीं पाता कि क्या बोलूं। तभी वो बुढ़ा आदमी उसका गला दबाने लग जाता है तो ब्रैट के मुँह से Truth निकल जाता है। ये कहते ही वो बुढ़ा आदमी गायब हो जाता है। तभी वहाँ पर एक ऑफिसर आ जाता है जो ब्रेड से नॉर्मली बात कर रहा होता है। तभी उसका चेहरा अचानक से बदल जाता है और वो ब्रेड को Truth बताने के लिए कहता है। इसके बाद वो अपने दोस्तों के पास पहुंचता है और उन्हें इस बारे में बताता है कि गेम ने मुझे मेरे डैड को ये सच्चाई बताने के लिए फोर्स किया कि मैं गे हूँ। और वो कहता है, डैड को ये सच बताने के बाद मुझे बहुत अच्छा महसूस हो रहा है और उसे काफ़ी ज़्यादा खुशी भी है। फिर उन्हें उस सेल्फी से पता चलता है कि अगला नंबर टाइसन का है। ये देखकर ब्रैट उसे मैसेज करता है, लेकिन वो एक इंटरव्यू के लिए गया होता है और ब्रैट का मैसेज वो इग्नोर कर देता है। फिर हम देखते हैं कि टाइसन जहां इंटरव्यू दे रहा होता है, सारे फ्रेंड्स वहां पहुंच जाते हैं और वो देखते हैं कि टाइसन इंटरव्यू दे के निकल रहा है और वो सेफ है। उसी समय टाइसन को याद आता है कि वो अपना बैग अंदर ही भूल गया है, जिसे लेने के लिए वो वापस कैबिन के अंदर जाता है, लेकिन वहाँ मौजूद लेडी कैबिन का दरवाज़ा लॉक कर देती है। उसी समय उसका चेहरा भी अजीब तरह से बदल जाता है और वो उसे Truth और Dare में से एक चीज़ चूज़ करने के लिए कहती है और वो Truth चूज़ करता है, पर वो Truth नहीं बोलता, झूठ बोलता है, जिससे उसके चेहरा पूरी तरीके से बदल जाता है और वो अपनी आंखों में पेन घुसाकर अपने चेहरे को दीवार पर मारता है, जिससे वो पेन उसके अंदर घुस जाता है और टाइसन वहीं पर मर जाता है। ये देखकर उसके दोस्त भी बहुत ज़्यादा डर जाते हैं और अब वो अपने दोस्त को खो चुके हैं। घर पहुंचकर मार्की कहती है कि ये सब मैक्सिमो में मिले कार्टर ने ही शुरू किया है और अब इसे वही खत्म कर सकता है। ये सुनकर ओलिविया उसे ऑनलाइन सर्च करने की कोशिश करती है, लेकिन वो इस चीज़ में नाकामयाब रहती है। फिर जब मार्की Truth और Dare के बारे में सर्च करती है तो उसे गिजैल के बारे में पता चलता है और उसे वही क्लिप मिलती है जिसे हमने मूवी की स्टार्टिंग में देखा था। इसके बाद वो लोग गिजैल की एफबी प्रोफाइल चेक करते हैं और उन्हें उसके साथ कार्टर भी दिखाई देता है। फिर वो उसे फेक अकाउंट बनाकर कांटेक्ट करते हैं और सीक्रेटली मिलने के लिए कहते हैं। सीक्रेटली इसलिए क्योंकि पुलिस उसे ढूंढ रही होती है।
फिर अगले सीन में हम इन्हीं दोस्तों के ग्रुप में से एक पेनेलोपी को देखते हैं, जिसे वॉशरूम के शीशे में से Truth और Dare में किसी एक चीज़ को चुनने के लिए कहा जाता है। जब वो Truth चुनती है तो वो गेम मना कर देता है और कहता है, ये गेम इस तरह से काम नहीं करता। हर दो लोगों के Truth चुनने के बाद अगले को डेयर चुनना ही होता है, इसीलिए तुम्हें डेयर चूज़ करना होगा। इसके बाद हम देखते हैं मार्की आकर सब लोगों को बाहर कुछ दिखाने के लिए बुलाती है, जहां पहुंचकर वो लोग देखते हैं कि पेनेलोपी को गेम ने ज़बरदस्ती डेयर दिया है कि उसे विस्की की पूरी बोतल ड्रिंक करते हुए उसके ख़त्म होने तक छत के चारों तरफ घूमना है। अब वो उसे बचाने की पूरी कोशिश करते हैं और एक बेड शीट लेकर उसके साथ साथ नीचे चलने लगते हैं ताकि गिरने पर उसको चोट ना लगे। इस दौरान रास्ते में एक गेट लगा होता है जिस पर नुकीले रॉड लगे थे और ओलिविया गाड़ी की मदद से उसको तोड़ देती है। इस दौरान पेनेलोपी गिर जाती है, लेकिन वो लोग गाड़ी के ऊपर बेडशीट डाल देते हैं जिससे वो बच जाती है। तभी ओलिविया के पास गिज़ेल का मैसेज आता है और वो लोग उसे सीक्रेटली गिज़ेल से मिलने के लिए निकल जाते हैं और वहाँ पहुंचकर वो लोग देखते हैं कि गिज़ेल बहुत ज़्यादा डरी हुई है। जब वो लोग गिज़ेल को कार्टर के बारे में पूछते हैं तो वो बताती है कि वो हमारा दोस्त था और उसे गेम ने डेयर दिया था कि उसे इस खतरनाक गेम में और लोगों को फंसाना है, इसीलिए ही मजबूरन में उसने ऐसा किया और तुम लोगों को फंसाया। इसके लिए गिज़ेल ओलिविया को सॉरी भी बोलती है और उसका नाम लेती है। ये सुनकर ओलिविया डर जाती है क्योंकि उसने अब तक गिज़ेल को अपना नाम बताया ही नहीं। तभी गिज़ेल ओलिविया को शूट करने की कोशिश करती है, पर तभी उसके दोस्त ओलिविया को बचा लेते हैं, जिससे वो अब अपना डेयर पूरा नहीं कर पाती। इसीलिए देखते ही देखते उसका चेहरा अजीब तरह से बदल जाता है और वो खुद को गोली मार देती है। ये सब देखकर वहाँ मौजूद सभी लोग बहुत ज़्यादा डर जाते हैं, जिसके बाद ओलिविया अपने दोस्तों के साथ एक डिटेक्टिव के पास जाती है और उसे सारी बात बताती है कि कैसे Truth और Dare के इस गेम की वजह से उनकी मौतें हो रही हैं। अब इस पर डिटेक्टिव उन्हें शहर से बाहर ना जाने की एडवाइस देता है। इसके बाद वो गेम मार्की के बॉयफ्रेंड लोकस के साथ ओलिविया को सोने का डेयर देता है। ये सुनकर मार्की बहुत ज़्यादा गुस्सा हो जाती है और वहाँ से चली जाती है। इसके बाद ओलिविया और लोकस डेयर पूरा करने के लिए एक दूसरे के साथ इंटीमेट होते हैं। इसके बाद काफ़ी ज़्यादा सर्च करने के बाद लोकस को एक सर्वाइवर मिल जाता है जिसका नाम इनियस होता है और काफ़ी सालों पहले वो इस गेम से सक्सेसफुली बच गई थी, इसीलिए वो लोग उससे मिलने उसके घर जाते हैं। पर वहाँ जाकर उन्हें पता चलता है कि वो किसी से बात नहीं करती, पर काफ़ी रिक्वेस्ट करने पर वो उनसे मिलने के लिए तैयार हो जाती है। और जब वो लेडी उन्हें अपने मिशन और अपने गेम के बारे में लिख लिख कर बताने लगती है, जिससे उन्हें पता चलता है कि इस गेम के ज़रिए किसी ने कलेक्स नाम के एक डीमन को यानी राक्षस को बुलाया है, जिसने इस गेम को पॉजेस कर लिया है, अपने अंदर समा लिया है, क्योंकि वो लोग, जगहों और यहाँ तक कि लोगों के आइडियाज़ तक को पॉजेस कर सकता है। सबसे पहले ये गेम प्ले करने वाली इनियस और उसके फ्रेंड्स ही थे, जहाँ पर गेम में मौजूद डीमन ने उससे एक पृष्ठ को मरवा दिया था। और इनियस उन्हें बताती है कि जो आदमी उस डीमन को आज़ाद करता है, सिर्फ वही आदमी डीमन को कैद कर सकता है। और अब इनियस उन्हें उस डीमन को कैद करने के लिए एक मंत्र देती है जिसे सात बार पढ़ना होता है। और इस दौरान वो उन्हें एक मिट्टी का बर्तन भी देती है, जिसे देखकर उसे याद आता है कि उसने वो बर्तन चर्च में देखा होता है जो कि टूटा हुआ था। फिर इनेस बताती है कि उसे वो मंत्र पढ़कर अपनी जीभ का बलिदान देना होगा, जिससे वो डीमन वापस इस मिट्टी के बर्तन में कैद हो जाएगा। फिर हमें पता चलता है कि इनियास भी इसीलिए नहीं बोल पाती क्योंकि उसने भी अपनी जीभ काट कर बलिदान कर दी थी। घर पहुंचने के बाद उन्हें बिल्कुल भी आइडिया नहीं होता कि उस मिट्टी के बर्तन को चर्च में किसने तोड़ा था और वो डीमन आज़ाद कैसे हुआ। इस दौरान ओलिविया को याद आता है कि गेजेल ने किसी सैम के बारे में बताया था, हो ना हो ज़रूर इसी ने डीमन को आज़ाद किया है। तभी वहाँ पर एक पुलिस ऑफिसर आ जाता है जो कि ब्रेड से बात करने के लिए उसे बाहर बुलाता है। तभी ओलिविया को मार्की का कॉल आता है और उसे पता चलता है कि लॉकस और मार्की दोनों ने ही Truth लिया था और अब डेयर लेने का अगला नंबर ब्रैड का है। और तभी हम देखते हैं कि ऑफिसर जब ब्रैड से बात कर रहा होता है तभी ऑफिसर के वॉकी टॉकी के स्पीकर के थ्रू गेम उसे डेयर दे देता है कि वो ऑफिसर को अपनी जान की भीख मांगने के लिए मजबूर करे। और जब ब्रैड ऑफिसर की गन निकालकर उसे डराकर ऐसा करने की कोशिश करता है तो एक दूसरा ऑफिसर वहां पहुंचकर उसे शूट कर देता है, जिससे वो वहीं पर मर जाता है। ये देखकर ओलिविया और लोकस बहुत ज़्यादा डर जाते हैं, जिसके बाद वो दोनों मार्की के पास पहुंचते हैं, जिसके बाद वो गेम ओलिविया से Truth और Dare में से एक चीज़ चुनने के लिए कहता है और ओलिविया डेयर चुनती है, जिससे वो गेम ओलिविया से अपनी बेस्ट फ्रेंड मार्की से उस सीक्रेट को शेयर करने के लिए कहती है जो उसने हमेशा से मार्की से छुपाई होती है और आज तक छुपाती आ रही है। ये सुनकर ओलिविया को पसीने छूटने लगते हैं। फिर वो फाइनली मार्की को वो राज बताती है कि तुम्हारे डैड ने जब सुसाइड किया था मैं वहीं पर थी और मैं सब जानती हूँ कि वहाँ पर एक्चुअल में क्या हुआ था। तब ओलिविया बताती है कि एक बार मैं तुम्हारे घर गई थी और तुम घर पर नहीं थी, तब मैंने और तुम्हारे डैड ने साथ में ड्रिंक करी थी और नशे में तुम्हारे डैड ने मेरे साथ सेक्स करने की कोशिश की थी और मैंने बहुत रोका पर मैं नहीं रोक पाई और हम दोनों से ही ये गलती हो गई। और जब तुम्हारे पापा को होश आया तो वो उस चीज़ को सहन नहीं कर सके और गिल्ट में आकर सुसाइड कर लिया। ये जानकर मार्की बहुत ज़्यादा दुखी होती है और वहाँ से चली जाती है। फिर हम नेक्स्ट सीन में ओलिविया और उस डिटेक्टिव को देखते हैं, जिसमें डिटेक्टिव ओलिविया से कह रहा होता है कि Truth और Dare खेलने वालों में से सिर्फ चार लोग ही जिंदा बचे हैं, जिनमें से तीन तुम लोग हो और चौथा जिसने इस गेम को स्टार्ट किया था, सैम। सैम का नाम सुनते ही ओलिविया काफ़ी हैरान होती है कि वो अब तक जिंदा कैसे बचा हुआ है। फिर डिटेक्टिव कंफर्म कराने के लिए उसको उसकी फ़ोटो भी दिखाता है। फिर उसके बाद ओलिविया उसके बारे में डिटेक्टिव से पूछती है तो वो कहता है कि वो एक अपार्टमेंट में रहता है। इसके बाद हम मार्की को देखते हैं, जिसके पास ओलिविया पहुंचती है और वो देखती है कि वो सुसाइड करने वाली होती है। तभी ओलिविया उससे रोकती है और सैम के बारे में बताती है। फिर वो तीनों सैम के अपार्टमेंट में पहुंचते हैं, जिन्हें देखकर वो बहुत ही ज़्यादा डर जाता है। इस समय वो पूरी तरीके से हार कर निराश हो चुका था। तभी ओलिविया उससे बताती है कि वो लोग अब भी बच सकते हैं और अब सिर्फ वही इकलौता है जो इस गेम को ख़त्म कर सकता है। अब पहले तो सैम सोचता है कि वो लोग झूठ बोल रहे हैं और उन पर अटैक कर देता है, लेकिन तभी ओलिविया उसे गन से शूट करने की धमकी देती है, जिसके बाद वो साथ चलने के लिए तैयार हो जाता है। फिर वो लोग उसी चर्च में पहुंचते हैं जहां ओलिविया सैम को मंत्र देकर सात बार पढ़ने के लिए कहती है। उसी समय गेम मार्की के बॉयफ्रेंड लोकस को डेयर देता है कि वो उन तीनों में से एक को मार दे, लेकिन लोकस ऐसा बिल्कुल नहीं चाहता था, इसीलिए वो उन लोगों से दूर चला जाता है। और इधर जब सैम इस मंत्र को सात बार पढ़ लेता है तो ओलिविया सैम को चाकू से अपनी जीभ काटने के लिए कहती है, पर वो ये करने के लिए मना कर देता है। पर ओलिविया उसे गन से शूट करने की धमकी देती है और समझाती है कि उसे ज़िंदा रहने के लिए ये करना ही होगा। फिर हम लोकस को देखते हैं कि वो अपना डेयर पूरा नहीं करता और गेम का डीमन उसके अंदर समा जाता है और सैम को मारने के लिए आगे बढ़ जाता है। पर तभी ओलिविया और मार्की उसे पकड़ लेते हैं और सैम जब मंत्र पढ़कर अपनी जीभ पूरी तरह से काटने ही वाला होता है, तभी लोकस उस पर हमला कर देता है और उसे मार देता है, जिसके बाद वो खुद का भी गला काट लेता है और दोनों ही मर जाते हैं। ये देखकर ओलिविया और मार्की बहुत ज़्यादा दुखी हो जाते हैं। उसी समय ये गेम मार्की से भी Truth और Dare में से एक चीज़ चुनने को कहता है और मार्की डेयर चूज़ करती है, जिस पर वो डीमन मार्की को ओलिविया को गन से शूट करने के लिए कहता है और मार्की ना चाहते हुए भी ओलिविया के कंधे पर गन से शूट कर देती है। अब क्योंकि वो डीमन मार्की के अंदर पूरी तरीके से समा चुका होता है, इसीलिए ओलिविया उससे कहती है कि अब तुम भी इस गेम का पार्ट हो, क्योंकि तुम अभी मार्की के बॉडी के अंदर हो। और ओलिविया उससे Truth और Dare में से एक चीज़ चूज़ करने के लिए कहती है और वो डीमन Truth चूज़ करता है, जिसके बाद ओलिविया उस डीमन से पूछती है कि हम इस गेम से कैसे बाहर निकल सकते हैं, जिसके बाद वो डीमन उससे बताता है कि तुम बाहर नहीं निकल सकती क्योंकि ये सिर्फ सैम कर सकता था जो कि अब मर चुका है, और अब तुम्हारे पास सिर्फ एक ही रास्ता है, तुम दूसरे लोगों को भी ये गेम खेलने के लिए मजबूर करो और बच जाओ या फिर मारी जाओ। इसके बाद हम नेक्स्ट सीन में देखते हैं कि मार्की और ओलिविया दोनों ही ज़िंदा बच गए और वहाँ से निकल जाते हैं, क्योंकि ओलिविया ने इस गेम के बारे में सबको अपने यूट्यूब चैनल पर बता दिया है, जिससे उसे देखने वाले सारे लोगों को इस गेम के बारे में पता चल गया और वो सभी इस गेम का पार्ट हो गए। और इसी के साथ ये मूवी यहीं ख़त्म हो जाती है। दोस्तों, आपको ये मूवी कैसी लगी प्लीज़ हमें कमेंट्स करके ज़रूर बताना। एंड अगर आपको ये मूवी पसंद आई तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा और अपनी स्क्रीन पर इस बेहतरीन मूवी को ज़रूर देखिए।